हेलो गाइस, आज मैं आपके साथ कचौड़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो कि ठेले वाले के पास मिलती है, एकदम परफेक्ट वाली। तो हमने मटर की कचौड़ी तो बहुत बार खाई है, आलू की कचौड़ी भी हमने बहुत बार, तो मैंने सोचा कि मैं आज आपको अलग तरीके की कचौड़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक प्लेट लिया है, इसमें मैंने ढाई कप मैदा डाला है और उसके बाद मैंने नमक स्वाद अनुसार और थोड़ा सा अजवाइन डाल के इसको हाथ से ही मैंने क्रश करके डाल दिया है। और उसके बाद हम इसके अंदर शुद्ध घी डालेंगे, जो ठेले वाले के पास मिलती है ना, वहाँ पे तो डालडा घी डालते हैं, तो हम घर में बनाएंगे तो उसकी शुद्ध घी डाल के बनाएंगे। इससे क्या होता है, कचौड़ी बहुत खस्ता बनती है और खाने में बहुत क्रंची लगती है। तो इसको पहले हाथ से मसलेंगे आटे को और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हमें एक डो बना के तैयार करना है। हमें बिल्कुल नॉर्मल डो बनाना है, गाढ़ा भी नहीं बनाना है और ज़्यादा हमें नरम भी नहीं बनाना है। तो हमें डो जो बनाना है ना, बिल्कुल मीडियम ही बनाना है। पहले हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और एक आटा गूँथ लेंगे। तो हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि ये मैदा है और मैदे में क्या है, थोड़ा सा पानी ज़्यादा गया तो एकदम से जल्दी से नरम हो जाता है। तो उसके बाद हमने इसको अच्छे से गूँथ लिया है आटे को और थोड़ा सा मैंने इसके ऊपर ऑयल लगा दिया है और ऑयल लगा के और उसके बाद भी हमें इसको गूँथ लेना है और इसको हमें दो तीन बार ज़ोर से पटकना है। तो इससे क्या होता है, जो हमारी कचौड़ी है ना, वो एकदम फूली फूली और खस्ता बनेगी। तो गाइस देखिए, एकदम से डो बनके तैयार हो गया है और हमें इसको कपड़े के साफ़ कपड़े से ढक्कन लगा के रख देना है। और मैंने एक पतीले में पानी गर्म कर दिया है, इसमें मैंने दाल डाली है, एक कप मैंने इसमें दाल डाल दी है और थोड़ा सा मैंने इसमें नमक भी डाल दिया है। और इसको पाँच से दस मिनट रखेंगे कि दाल अच्छे से गल जाए, कि पूरी ज़्यादा हमें गलानी नहीं है जब तक हम लोग तैयारी करते हैं दूसरी। और उसके बाद मैंने काली मिर्ची आधा चम्मच लेके तो उसको मैंने दरदरा कूटना है हमें काली मिर्च को। तो बेलन से तो मेरी कूट नहीं रही है तो मैं फिर अच्छे से इसको कूट लिया है। और उसके बाद मैंने आधा चम्मच सौंफ ली है। सौंफ को भी हमें अच्छे से दरदरा करना है, हमें पाउडर जैसे नहीं बनाना है, हमें सिर्फ इसे दरदरा कर देना है। और उसके बाद हमें क्या करना है, एक अलग सी प्लेट में रख देना है। और ये देखिए, और उसके बाद हमें दाल को भी बीच-बीच में देखेंगे, दाल अच्छे से गल गई है। ये देखिए हाथ से उंगली से भी टूट रही है। तो हम गैस बंद करेंगे और एक हम पैन लेंगे, उस पैन में क्या करेंगे, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। और ऑयल डाल के मैंने अदरक का टुकड़ा पीस लिया है और उसके बाद मैंने जो सौंफ और काली मिर्ची को दरदरा किया था ना, वो हमें इसमें डाल देना है और उसको हमें अच्छे से घुमा देना है।
और उसके बाद हमें दाल को डाल देना है, जो बॉयल हो गई थी ना, मैंने इसको अच्छे से पानी निकाल के छान लिया है दाल को। और उसके बाद हमें इसमें डाल के और दाल को अच्छे से घुमा देना है। और नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची और हमें इसमें सूखा धनिया और आप चाहे तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाला है सत्तू का पाउडर। तो अगर आपके पास सत्तू का पाउडर ना हो तो आप उसमें बेसन डाल दीजिए। तो उसके बाद हमें इसको अच्छे से घुमा देना है, हमें बिल्कुल छोड़ना नहीं है, ये प्रोसेस हमें सिम गैस पे ही कर देना है। तो दाल हमारी बन के तैयार हो गई है और हमारा आटा भी अच्छे से बन गया है। तो और उसको हम हाथ से थोड़ा सा ही मसलेंगे और उसके बाद हमें एक छोटी सी लोई निकालेंगे और लोई को भी हमें हाथ से मसल के और एक इस टाइप से मतलब हाथ में लेके और इसको फैलाएंगे। और उसके बाद थोड़ी सी हमें जो दाल ली थी ना, थोड़ी सी इसमें डालेंगे। आप चाहे तो कितनी भी अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और इस टाइप से हमें फ़ोल्ड कर देना है। फ़ोल्ड करके और जो चक हाथ से थोड़ा सा दबाना है और उसके बाद हमें एक चकला लेना है और उसकी मदद से हमें राउंड शेप बेलन से कर देना है। थोड़ी सी बड़ी, आप बड़ी हिसाब से कर लीजिए, छोटी या फिर बड़ी। तो गाइस मैं दूसरा भी आपको बता रही हूँ कि किस टाइप से करना है। ये देखिए आटा इतना बढ़िया हुआ है कि हाथ से ही खींच रहा है। और इसमें भी हम दाल डालेंगे और उसको हमें अच्छे से पैक करेंगे। इससे क्या होता है, जब भी आप कचौड़ी फ्राई करेंगे ना तो फटेगी नहीं। और क्या होता है कि आप आलू का पराठा भी ऐसे ही बनाइए, इससे भी क्या होता है आलू बाहर नहीं निकलेंगे। प्याज का भी पराठा आप ऐसे ही बना सकते हैं। फिर मैंने एक पैन में ऑयल डाला है फ्राई करने के लिए और मैंने एक कचौड़ी डाल दी है। तो अच्छे से इसको पहले सिम गैस पे पकाएंगे और उसके बाद पहले गैस को फास्ट करेंगे, फिर सिम करेंगे। ये देखिए कचौड़ी बन के तैयार हो गई। मैं दूसरी भी आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए ये दूसरी भी बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगी। फूली फूली बनती है बिल्कुल और खाने में भी बहुत खस्ता लगती है। ये इतनी टेस्टी लगती है। ये रेसिपी आप घर में अगर ज़रूर ट्राई कीजिए तो बहुत अच्छी है ये कचौड़ी। थोड़ी सी कच्ची रह गई थी तो तभी मैंने थोड़ा सा डाला। और उसके बाद देखिए कितनी टेस्टी लग रही है, एकदम से फूली फूली बाहर से खस्ता और अंदर से नरम है। ये देखिए कचौड़ी अंदर से भी देखिए कितनी अच्छी बढ़िया बन गई है, कोई भी कच्ची नहीं है। और उसके बाद मैंने चटनी ऊपर से डाल के प्याज और नमकीन डाल के हमारी कचौड़ी चाट बन गई। तो ये रेसिपी आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना। जो न्यू है वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, thank you.